25 जनवरी से भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज की शुरुआत हो रही है, लेकिन इससे ठीक दो दिन पहले हैदराबाद में एक बड़ा इवेंट होना है। 23 जनवरी को बीसीसीआई का annual award function यहां पे होना है और इस फंक्शन को अटेंड करने टीम India तो जाएगी ही, इंडियन प्लेयर तो जाएंगे ही, लेकिन इंडियन प्लेयर के साथ साथ इस बार इंग्लैंड के प्लेयर्स भी वहां शामिल होंगे। और इस अवार्ड को लेकर एक आपको जानकारी दे दे कि ये जो अवार्ड सेरेमनी है आखिरी बार यह 2020 में हुआ था। इसके बाद जो चार सालों तक कोरोना की वजह से फिर इसे स्थगित कर दिया गया, रोक दिया गया। लेकिन इस सेरेमनी को लेकर इसके बाद जो है टाइम्स ऑफ India के हवाले से खबर आई है, बीसीसीआई के जो चीफ सेक्रेटरी है जय शाह, उन्होंने एक लेटर लिखा है। तो जय शाह का एक लेटर सामने आया है, क्या कुछ है लेटर में, वो पूरी लेटर में जो कुछ लिखा है वो सब कुछ आपको हम इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहे हमारे साथ। नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं Sports Hour. तो टीम India के जो बीसीसीआई के जो चीफ सिलेक्टर है जय शाह, उनका एक लेटर सामने आया। इस जो ये जो इवेंट होना है जो हैदराबाद में हो रहा है, आखिरी बार ये जो इवेंट था साल 2020 में मुंबई में हुआ था, लेकिन इस बार हैदराबाद में 23 जनवरी को ये इवेंट होना है। और इस annual award function event को लेकर जय शाह का जो लेटर सामने आया है, तो क्या कुछ लिखा है एक बार हम आपको पढ़कर बताते हैं। उस लेटर में जय शाह ने लिखा है, बीसीसीआई के वार्षिक पुरस्कार हमारे दिलों में एक विशेष स्थान रखते हैं क्योंकि ये हमारे अद्भुत खेल के लिए उत्कृष्टता, समर्पण और जुनून को दिखाते हैं। मुझे विश्वास है इसमें भाग लेना न सिर्फ भारतीय cricket में आपकी भागीदारी दिखाएगा, बल्कि हमारे cricket नायकों द्वारा किए गए जबरदस्त योगदान और युवा अचीवर्स द्वारा दिखाए गए वादे को भी स्वीकार करेगी। कृपया अपने निरंतर समर्थन के लिए हमारा आभार स्वीकार करें। तो ये एक लेटर है, जय शाह ने ये लेटर उनका सामने आया है, टाइम्स ऑफ India के हवाले से ये लेटर सामने आया है। तो इस इवेंट को लेकर ये लेटर लिखा गया है और ये जो इवेंट है आपको 25 जनवरी से, चूंकि भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैच की सीरीज की शुरुआत हो रही है, तो इससे ठीक दो दिन पहले 23 जनवरी को ये हैदराबाद में आयोजित हो रहा है। आखिरी बार आपको मुंबई में इस इवेंट को आपने देखा था, ये जो इवेंट है मुंबई में हुआ था और इसी इवेंट की कुछ तस्वीरें आप देख पा रहे होंगे हमारे पीछे किस तरीके से। तो इस इवेंट को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, इस इवेंट को लेकर क्या ये जो चार साल जो इवेंट रुका, इस चार साल में इस बार जो इवेंट हो रहा है, कौन-कौन से वो प्लेयर है जो अवार्ड के हकदार है, कौन-कौन से वो प्लेयर है जिन्हें इस बार आप कुछ कई बड़ी बड़ी अवार्ड लेते हुए दिखाई देंगे, वो कौन-कौन से चेहरे आपको लगते हैं, उनके नाम आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।